अब चलिए question number 5 को बनानी के लिए सीखते हैं काफी असान question है लेकिन ये 2 marks में question नहीं देना चाहिए था 3 marks में देना चाहिए था क्योंकि ये थोड़ा सा long बनेगा easy है पर long बनेगा ठीक है? चलिए solution को सीखते हैं देखो यहाँ पे दिया गया है कि पीक्यू और पी आर दो टेंजेंट्स है इस सरकिल में ठीक है? तो यहाँ देखो पीक्यू और ये पी आर दोनों टेंजेंट्स हो गया question में आगे दिया गया है कि angle O, P, R इसका जो value है वो 45 degree है तो prove करके दिखाना है कि O, R, P, Q O, R, P, Q ठीक है? O, R, P, Q ये क्या है? एक square होगा तो square प्रूफ करने के लिए हम क्या करते हैं? एक तो side हमको सारा equal प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा और सारा जो angle है वो 90 degree है ये भी प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा ठीक है? तो ये proof तभी होगा जब हम इन दोनों O, P, R का value 45 degree है और 2 proof में लिए कि O, R, P, Q एक square है ये हमें प्रूफ करके दिखाना है ठीक है? और दोनों जो triangle अभी हमने आप लोग को लेने के लिए बोला O, P, Q और O, R, P तो ये दोनों triangle हमने यहाँ पे लिया हुआ है ठीक है? O, P, Q या फिर O, Q, P और O, R, P ठीक है? अब इन दोनों में क्या-क्या मिल रहा है तो देखो इन दोनों triangle में क्या-क्या मिल रहा है तीन condition हमें चाहिए देखो ये radii दोनों equal हो जाएगा tangents भी equal होता है और O, P, O, P common भी हो जाएगा तो यहाँ पर हम देख रहे हैं तीन condition मिल जा रहा है ठीक है? तो वही तीनों चीज़े हमने यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर देखो O Q ब्रावर O R रेडियाय अदसर्कील हो गया ये common हो गया और ये tensents हो गया दोनों triangle को हम यहाँ पे congruence कर दिये SSS से तो जब हम यहाँ पे congruence proof कर दिये इन दोनों को तो अब हम CPCT से कह सकते हैं कि ये side ये side ब्रावर होगा और ये side ये side ब्रावर होगा ठीक है तो वही चीज हमने यहाँ पे लिखा हुआ है देखो यहाँ पे CPCT से दोनों angle को हम equal कर दिये दोनों side को हम equal कर दिये और दोनों angle equal था तो एक का अगर 45 था दुसरे का भी 45 हो गया यहाँ पे हम लिख लिए है ठीक है अब यहाँ पे figure में अगर हम देखे तो यह क्या है एक quadilateral है quadilateral का चारो angle का जो sum होता है वो 360 के equal होता है और यह वाला जो है आप यहाँ पे देखो तो यह tangent है और यह radius है तो यह क्या होदा perpendicular तो यहाँ पे 90 degree होगा यहाँ भी 90 होगा यह 45-45 यह भी 90 होगा ठीक है तीन बार यहाँ पे 90 आ रहा है और यह वाला angle हम पहले निकालेंगे ठीक है तो वही चीज़ हमने यहाँ solution में भी किया हुआ होगा ठीक है यहाँ पे आप solution देख लो पहले हम यहाँ पे क्या किया है RPQ निकाल लिए जैसे का अभी मैंने आप लोगो 90 बताया PRO और OPQ तो इसका वैल्यू PRO के equal था तो पी आरो पी आरो दोनों में लिख लिए एक एक दो हो गया और इसका वैल्यू 45 था तो 90 हो ठीक है तीनों का 90 90 90 हो गया तो quadilateral में यहाँ पे देखो quadilateral में चारो साइड को जोडते हैं तो 360 के बराबर होता है तीन में तो 90 आया था अभी मैंने आप लोगों समझाया और ये वाला एक एंगल बच गया था इन तीनों को जोड़े 270 आया फिर 360 में से 270 घटा देंगे तो ROQ का वैल्यू निकल जाएगा 90 डिगरी यानि कि चारो एंगल जो हो गया है वो 90 डिगरी हो गया ठीक है चारो एंगल 90 डिगरी हो गया हम समझ गया है ठीक है और जो चारो साइड था वो भी बराबर हो गया चारो एंगल भी यहाँ पे इस फिगर में 90 90 करके आ गया ठीक है यह भी 90 था यह भी 90 था यह भी 90 था यह भी 90 था यह भी 90 आ गया चारो को जोड़ेंगे 360 हो जा रहा है यानि कि चारो एंगल इक्वल 90 देगरी करके और चारो साइड भी इक्वल हो जा रहा है ठीक है क्योंकि हमने आल्रेडी जो है जानते हैं कि जो टेंजेंट है वो ये दोनों साइट तो ऐसी एक्वाल है ये दोनों साइट ऐसी एक्वाल है अब बच गया ये साइट और ये साइट तो हमने CPCT से ये दोनों साइट को भी तो एक्वाल प्रूफ किया था ठीक है आगे हम दूसरे कोशन को बनाएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखे थैंक यू